चंदिया में हुई तेज बारिश ने एक तरफ किसानों को खुश किया तो वही दूसरी और पुल्ल के उपर से बहती कतली नदीने नवगाज मोहौल के लोगों जो पानी के चलते दिन भर बहाव तेज होने के कारण आने जाने में हुई काफी परेशानियों का सामना करना पड़ा सिर्फ जरूरी काम के लिए ही लोग पुल्ल लोगों की मदद कर पार कर पाय नगर में बारिश से कई मोहलों में घरों के अंदर तक पानी भरा जिससे सबसे ज्यादा परेशानी उन्हें हुई जिन्हें प्रधानमंत्री आवा स्योजना का लाब कोशिस करने पर भी प्राप्ट नहीं हुआ कई लोंगों को बारिश के चलते तिरपाल अपने उपर ओड़ हुई बारिश से खुद को सुरक्षित रखना पड़ा चंदिया नगर में कई ऐसे पीडित हैं जिन्हें आवा स्योजना का लाब अभी तक प्राप्ट नहीं हुआ और जिन्हें पहली राशी प्राप्ट हुई उन्हें भी कई महीनों से अपनी दूसरी राशी आने का इंतजार कर रहे हैं कोशिस करने पर भी कई लूगों को असफलता ही हाथ लगी जिस कारण कई लूगों ने बारिश से बचने के लिए तिरपाल खरीद अपना गुजारा किया हाला कि नगर परिशद नव नियुक्त सीमो बारिश में किसी के घर की शिकायत सुन दौरा कर स्वयम देख जल्द ही आवास योजना लाब का इस्वासन दिया